तो भाई साहब आज smackdown के एपिसोड में Roman Reigns and Brock Lesnar की स्टोरी लाइन ने एक बहुत बड़ा वाला टर्न लिया है, क्योंकि फाइनली वो चीज़ हो गई जो लग रही थी। ब्रेकअप हो चुका है Paul Heyman and Roman Reigns का, और ब्रॉक लेसनर Roman Reigns दोनों ही शो के ऊपर थे। एक्शन भी था, F5 भी था। तो पूरे शो के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। कैसा smackdown का एपिसोड था, क्या सारी चीजें थी। आप क्या करना है भाई, आराम से बैठ जाओ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो को अभी कभी लाइक कर दो। तो फिर बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं।
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
सबसे पहले हमको गाइस जो शो की स्टार्टिंग में देखने को मिलता है सीन की में खड़े हुए हैं और वो किसी के आने का इंतजार कर रहे हैं। अभी हमको पता नहीं होता है कि वो कौन है, लेकिन बाद में जाकर हमको शो पर पता चलता है कि एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं Paul Heyman की कार से मेरा ट्रैवल चीफ निकलेगा, लेकिन ट्रैवल चीफ की जगह वहां पर निकलते हैं ब्रॉक लेसनर। और ब्रॉक लेसनर को देख के Paul Heyman की चेहरे की थोड़ी थोड़ी सी हवाइयां उड़ जाती हैं। ब्रॉक लेसनर कहते हैं तुम क्या किसी और को एक्सपेक्ट कर रहे थे? Paul Heyman कहते हैं हाँ। वो कहते हैं किसे, मतलब Roman Reigns को एक्सपेक्ट कर रहे थे। ब्रॉक लेसनर को भी ये बात पता थी। और ब्रॉक लेसनर जब वहां से जाते तो Paul Heyman का मुंह देखने लायक होता है। हालांकि बाद में एक और कार से Roman Reigns ही आते हैं और इस बार Paul Heyman and Roman Reigns साथ में चलते हैं। ये चीजें एक साथ नहीं हुई थी, ये चीजें पूरे शो पर हुई थी। मुझे लगा इसको, इसको एक साथ ही कवर कर देता हूं, जिससे हमको पता चल गया था कि आज कुछ ना कुछ तो होने वाला है Roman Reigns, Brock Lesnar and Paul Heyman के बीच में। अभी वो क्या हुआ उसके बारे में अच्छे से बात करेंगे, लेकिन गाइस सबसे पहले हमको शो के ऊपर विमेंस डिवीजन से टैग टीम मैच देखने को मिलता है, Sasha Banks and Toni Storm versus Charlotte Flair and Shotzi Blackheart के बीच में। आपको पता ही है स्टोरी लाइन जो है Charlotte Flair and Toni Storm के बीच में चल रही है और रिजल्ट भी हमको यहाँ पर कुछ इसी तरीके से देखने को मिलता है। डिसेंट सा मैच था, ज्यादा कुछ खास भी यहाँ पर बताने के लिए है नहीं। और टोनी स्टॉर्म ने शार्लेट फ्लेयर को पिन कर दिया है और नेक्स्ट वीक के लिए गाइस उनको मैच भी मिलने वाला है smackdown वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए। मतलब जो लग रहा था कि टोनी स्टॉर्म को डब्ल्यू डब्ल्यू सीरियसली ले रही है, एक्चुअल में देखकर ऐसा लग रहा है क्योंकि शार्लेट फ्लेयर के अगेंस्ट में उनको पिन फॉल मिला है। मतलब ये चीज रेयर होती है डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर, लेकिन टोनी स्टॉर्म को ये चीज करने का मौका मिला। इसके बाद गाइस हमको मैच देखने को मिलता है Viking Raiders and Jinder Mahal and Shanky के बीच में, और बिल्कुल ही खत्म हो गए यहाँ पर Jinder Mahal and Shanky. Viking Raiders वो सुपरस्टार जो कि हारने के बाद मैं आपको बता नहीं रहा था कि हंस रहे हैं नाच रहे हैं, उन्होंने तक जिंदर महाल एंड शैंकी को हरा दिया। तो फिर आप लोग सोच ही सकते हो कि डब्ल्यू डब्ल्यू क्या ही प्लान कर रही है जिंदर महाल एंड शैंकी के लिए। और शैंकी को देख के लोग बोलते हैं कि भाई इनकी हाइट ज्यादा है, इनके लिए डब्ल्यू डब्ल्यू शायद कुछ पुश प्लान कर सकती है। मतलब कोई कोई तो कहता है कि ओमस जैसा इनको पुश दे सकते हैं, लेकिन हुआ क्या है पता भाई तुमको मैच के अंदर शैंकी खुद पिन हुए हैं, वो भी एक स्प्लैश के साथ। तो क्या ही यहाँ पर आप उम्मीद करोगे। इसमें जिंदर महाल एंड शैंकी को मैं ब्लेम नहीं कर रहा, बल्कि डब्ल्यू डब्ल्यू की बुकिंग की बात कर रहा हूं। तो ऐसा लग नहीं रहा देखते हुए कि कुछ खास W W Jinder Mahal and Shanky के साथ करने वाली है। अब साल खत्म होने को जा रहा है तो क्यों ना साल खत्म होते होते साल के पूरे मजे ले ले जाएं। ऑनलाइन तो आप लोग शॉपिंग करते ही होगे, लेकिन मैं आपसे कहूं कि ऑनलाइन शॉपिंग करते हुए आप लोग असली वाले पैसे कमा सकते हो। ये सारी चीजें पॉसिबल होती है CashKaro App के थ्रू, जो कि इंडिया की बिगेस्ट कैशबैक ऐप है। और ट्रस्ट की तो यहाँ पर कोई बात ही नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसको मिस्टर रतन टाटा ने फंड किया हुआ है। आप Amazon, Ajio, Myntra इन सारी वेबसाइट से शॉपिंग करते हो जिस पर ऑलरेडी डिस्काउंट चल रहा है। डिस्काउंट के ऊपर डिस्काउंट कैसे मिल सकता है वो मैं सिंपली आपको बताता हूँ। करना आपको कुछ नहीं है, डिस्क्रिप्शन में या तो आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग Playstore से CashKaro के ऐप डाउनलोड कर लो, या फिर आप कोड यूज कर लो WR25, और जैसे ही आप इस कोड का यूज करते हो ना, आपको सीधा पच्चीस रुपए तो instantly मिल जाएंगे। यानी अभी आपने कुछ किया ही नहीं है और पच्चीस रुपए आपको फ्री के मिल गए। उसके बाद आप CashKaro के अंदर जाओ, जो भी आपको वेबसाइट से शॉपिंग करनी है, Amazon, Myntra या जो भी वेबसाइट है उस पर आप क्लिक करो, ऑरेंज बटन पर आप लोग टैप करो, जैसे भी आप खरीदारी शॉपिंग करते हो सिंपली वो सारा प्रोसीजर वैसे ही होना है। उसके बाद जब आपकी सारी ट्रांजैक्शन हो जाएगी, आप लोग CashKaro के माई अर्निंग सेक्शन में जाओगे तो आपके ट्रांजैक्शन पर जो आपको कैशबैक का अमाउंट मिला है वो आपको रिफ्लेक्ट होने लगेगा। और इसके बाद आप इसे सीधा अपने bank account के ऊपर ले सकते हो भाई, मतलब सीधा रियल कैश ही होने वाला है। या फिर आप इसे चाहो तो Amazon वाउचर्स में बदल सकते हो, या फिर अगर आप और फायदा उठाना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, अपने फ्रेंड को रेफर करो, वो शॉपिंग करेगा तो उसका टेन परसेंट फायदा आपको भी होगा। तो भाई हर तरफ से फायदा है। मुझे समझ नहीं आता कि आपको CashKaro एप्लीकेशन को यूज क्यों नहीं करना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, WR25 code का यूज करो और भाई CashKaro app के पूरे मजे उठाओ। कॉर्बिन एंड मैट कैप मॉस भी हमको देखने को मिलते हैं और वो उसी तलवार के साथ आते हैं जो कि लास्ट वीक ना वो टेबल के अंदर नहीं घुसाई हुई थी ड्रू मैकेंटायर ने, उसी तलवार के साथ वो आते हैं। और इस बार अपने पूरे सेटअप के ऊपर, स्टेज के ऊपर उन्होंने रखा हुआ था और वो उस तलवार के अलग अलग यूज बता, बताते हैं कि जैसे इसको हम कैप रखने के लिए यूज कर सकते हैं, नाखून काटने के लिए, पता नहीं, एक तरीके से वो डिसरिस्पेक्ट कर रहे होते हैं ड्रू मैकेंटायर की तलवार एंजेला की। और फिर यहाँ पर बात आती है तलवार को उखाड़ने की कि भैया टेबल से तलवार को उखाड़े तो सही, पहले मैट कैप मॉस ट्राई करते हैं, उनसे होता नहीं है, ड्रू इसके बाद Baron Corbin, Happy Corbin try करते हैं, उनसे भी नहीं होता। उसके बाद दोनों ही मिलकर निकालने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो तलवार निकलती नहीं है। बट इतने में यहाँ पर ड्रू मैकेंटायर आ जाते हैं और ड्रू मैकेंटायर ने आकर जो है दोनों का खेल ऐसे खलास कर दिया, मार मूर के उनको वहां से भगा दिया। और उसके बाद ड्रू मैकेंटायर ने उस तलवार को निकाला, उस स्वॉर्ड को निकाला और उसके बाद हवा में रेस करके वो फैंस के साथ जो है मतलब ऐसे फैंस के साथ एंगेज कर रहे होते हैं। तो ये यहाँ पर सेगमेंट था। ड्रू मैकेंटायर को वैसे ऐसा लग रहा है कि शायद उनके लिए कुछ करने के लिए बड़े प्लान्स नहीं है, इसलिए उनको सिर्फ टेलीविजन पर दिखाने के लिए मैट कैप मॉस और कॉर्बिन के साथ दिखा रहे हैं। और बाद में बैक स्टेज सेगमेंट के अंदर बैरन कॉर्बिन, हैप्पी कॉर्बिन तो यार ये भी कह रहे थे, बार बार बैरन कॉर्बिन क्यों बोलता हूँ, कि डे वन के अंदर मैट कैप मॉस में लड़ेंगे। तो ये ऐसी ड्रू मैकेंटायर की बुकिंग चल रही है, शायद कुछ बड़े प्लान्स हैं, फिलहाल सिर्फ टेलीविजन के ऊपर दिखाने के लिए मुझे लग रहा है ड्रू मैकेंटायर को इस तरीके से बुक कर रहे हैं। इसके बाद गाइस हमको सैमी ज़ेन भी देखने को मिलते हैं जिनको ब्लेम डाल रहे होते हैं वो ब्रॉक लेसनर के ऊपर कि कैसे उनको लूट लिया गया यूनिवर्सल चैंपियनशिप के मैच के अंदर, बट अब उनको इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप चाहिए और इसके लिए हमको नेक्स्ट वीक जो है ट्वेल्व मैन गॉन्टलेट मैच भी देखने को मिलेगा जिसमें सैमी ज़ेन होंगे। तो सैमी ज़ेन का ऐसा लग रहा है कि शायद जो स्टोरी लाइन हमको लग रही थी Roman Reigns and Brock Lesnar वाले ट्रैक पर कहीं ना कहीं चल रही है, शायद उसका ट्रैक कुछ अलग है क्योंकि उनको wwe किसी अलग ही चीज़ के अंदर डाल रही है। तो इससे शायद हमको ये भी पता चलता है कि Roman Reigns and Brock Lesnar की स्टोरी लाइन में शायद अब सैमी ज़ेन इन्वॉल्व नहीं होने वाला है। I hope होते, लेकिन wwe के कुछ अलग प्लान्स हैं।
इसके बाद गाइस हमको रिज हॉलैंड वर्सेस सेजारो के बीच में मैच देखने को मिलता है, जहां पर रिज हॉलैंड के साथ जो है हमेशा की तरह शेमस भी होते हैं। अब शेम अब हुआ क्या यहाँ पे, क्योंकि ये दो बंदे थे तो मैच शुरू होने से पहले ही इन्होंने चीप अटैक कर दिया सेजारो के ऊपर, जिसका पूरे मैच में रिज हॉलैंड ने फायदा उठाया है। सेजारो को उन्होंने ज्यादा कुछ करने नहीं दिया और एंड में पावर स्लैम लगा के सेजारो को पिन करके रिज हॉलैंड इस मैच में जीत चुके हैं। मेरे को रिज हॉलैंड के अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल लगती है। मैं ये चाह रहा हूँ कि अगर शेमस के साथ ना भी बुक करके उनको अलग से चलाए ना तो भाई वो काफ़ी तगड़े सुपरस्टार हो सकते हैं। अगर आपने उनको एनएक्सटी के ऊपर देखा होगा, भाई बंदे की बिल्ड, उनकी साइज ही इतनी तगड़ी है और वो बिलीवेबल लगते हैं तगड़े वाले कट्टर वाले बंदे। बट सिजारो को उन्होंने हरा दिया, सिजारो की तो बेकार बुकिंग हुई, लेकिन कुछ unique special W W Ridge Holland के साथ करे तो मुझे लगता है कुछ अच्छा हो सकता है शेमस से अलग करके, क्योंकि फिर वही वाली वाइब आएगी कि यार ये बंदा तो शेमस के साथ आता है, इसका चेला है, ऐसी वाली वाइब मुझे रिज हॉलैंड के साथ नहीं चाहिए, क्योंकि उनके अंदर जो है मुझे लगता है काफी ज्यादा पोटेंशियल है। इसके बाद गाइस हमको नेओमी वर्सेस शेना बेजलर का मैच देखने को मिलता है, लेकिन मैच से पहले नेओमी कहती है कि मेरी क्रिसमस की जो है लिस्ट रहती है और इस बार मेरी लिस्ट के अंदर एक मैच है और ये मैच है जो मुझे चाहिए one on one against Sonya Deville. Sonya Deville आती है और वो कहते हैं कि जब तक मैंने सूट पहना है तब तक तो मैं तुम्हारे साथ लड़ नहीं सकती, क्योंकि भाई ये मेरा सूट है और ना तुम मेरे ऊपर अटैक कर सकती हो, लेकिन मेरे पास तुम्हारे लिए अपोनेंट है। शेना बेजलर यहाँ पर आ जाती हैं, वही हुआ यहाँ पर, उन्होंने अटैक कर दिया उनके ऊपर, मतलब यही सारी यहाँ पर कहानी चल रही थी। हालांकि फिर भी स्टिल एंड में किसी तरीके से नेओमी ने शेना बेजलर को पिन कर दिया और इस मैच को उन्होंने जीत लिया है, जिससे जो सोनिया डेविल है उनकी काफी ज्यादा जल जाती है। तो बहुत धीरे धीरे चल रही है नेओमी एंड सोनिया डेविल की स्टोरी लाइन, पता नहीं काफी लोगों को इंटरेस्ट आ भी रहा होगा, काफी को नहीं भी आ रहा होगा, लेकिन फिर भी इसी तरीके से मामला चल रहा है। मेरे ख्याल से मजा तो आ रहा है देखो, क्योंकि सोनिया डेविल एक अथॉरिटी फिगर है और अथॉरिटी फिगर जब चीजों में इन्वॉल्व होती है स्पेशली एक्शन के अंदर, तो उसको देखने की एक थोड़ी अलग सी वाइब होती है और शायद डब्ल्यू डब्ल्यू वही फैंस को देना चाह रही है। अब कि ये कितनी सक्सेसफुल होती है, कितना डब्ल्यू डब्ल्यू इसको अच्छे तरीके से टेलीविजन के ऊपर दिखा पाती है, ये एक देखने वाली बात होगी। नेक्स्ट गाइस हमको न्यू डे वर्सेस उसोस के बीच मैच देखने को मिलता है। बहुत बार मैच हो चुका है, इस बार भी मैच हुआ, इस बार भी अच्छा मैच था। एक्जेवियर वुड्स की तरफ से जो टॉप रो वाले मूव्स है वो तो हमेशा ही कमाल करते हैं। फिर कोफी किंगस्टन का अपने अतरंगी मूव्स दिखाना, उसोस की वो परफॉर्मेंस, ओवरऑल ये मैच भी अच्छा था। मतलब रेसलिंग वाइज smackdown के ऊपर शायद मैं कह सकता हूँ ये सबसे अच्छा मैच था, इसमें कोई शायद शक वाली बात नहीं है। बाकी रिजल्ट की बात करें तो जो ब्लड लाइन है उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत हो गई, क्योंकि कोफी किंगस्टन ने ट्रबल इन पैराडाइज लगा के I guess Jimmy Uso को पिन किया था ना, हाँ जिमी ऊसो को पिन करके उन्होंने इस मैच में अपनी टीम को विक्ट्री दिला दी। तो इस तरीके से आज न्यू डे का जो परचम है वो लहर चुका है। अब बात करते हैं गाइस हम लोग शो के मेन इवेंट की, जहां पर था असली सीन, असला, असली मजा। मैंने आपसे कहा नहीं कि कार का वेट कर रहे होते हैं और उसके बाद Roman Reigns निकल कर आते हैं और Paul Heyman भी उनके साथ होते हैं। उसके बाद ये सुपरस्टार्स बढ़ते हैं रिंग की तरफ और रिंग में आते हैं।
सबसे पहले रोमन रेंस कहते हैं एक्नॉलेज मी शिकागो, मतलब वो शिकागो को एक्नॉलेज करने के लिए बोलते हैं, जिस पर क्राउड की तरफ से पॉप भी मिलता है। वो रोमन, वो यहाँ पर बात करते हैं उसोस की कि कैसे आज वो शो के ऊपर हार गए और जब भी उनके कजन्स हारते हैं उनको ये बात अच्छी नहीं लगती, लेकिन वो फैमिली है, यू आर माई ब्लड, ऐसा करके वो जिमी एंड जे उसो से कहते हैं। लेकिन जब बात आती है Paul Heyman की, वो कहते हैं you are not my blood. इसके बाद Paul Heyman को समझ आ जाता है कि आज भैया कुछ गड़बड़ होने वाली है। सीन यहाँ पर क्या होता है कि Paul Heyman कहते हैं भाई देख मैं तेरे से सीधे सीधे सवाल पूछता हूँ, इसका तू मुझे सीधा सीधा आंसर दे दे, क्या तू एडवोकेट है ब्रॉक लेसनर का या तू मेरा स्पेशल काउंसिल है? क्या तुझे पता था कि ब्रॉक लेसनर समर स्लैम में आएगा? क्या तुझे पता था कि मेडिसन स्क्वायर गार्डन में ब्रॉक लेसनर आएगा? क्या तुझे पता था कि ब्रॉक लेसनर का जो सस्पेंशन है वो लिफ्ट होने वाला है? इन सारी चीजों का कोई जवाब नहीं था Paul Heyman के साथ, Paul Heyman के पास। और यहाँ पर जो क्राउड है वो कहते हैं कि Paul Heyman ने स्क्रू कर दी है चीजें, जिस पर रोमन रेंस कहते हैं यस यू आर राइट, इसने इस बंदे ने सारी चीजें स्क्रू कर दी हैं। और सीधा यहाँ पर समझ में आ जाता है कि भैया दिक्कत है Paul Heyman के साथ। रोमन रेंस एक सवाल पूछते हैं कि तुम मेरे से ब्रॉक लेसनर को क्यों बचा रहे हो? इसका जवाब Paul Heyman ने दिया और उन्होंने कहा कि भाई मैं ब्रॉक लेसनर को बचा रहा हूं, तुमसे नहीं बल्कि तुमको मैं बचा रहा हूं ब्रॉक लेसनर। मतलब वो उल्टा यहाँ पर बोल देते हैं। रोमन रेंस ये पूछ रहे होते हैं कि भैया तू ब्रॉक लेसनर को क्यों बचा रहा है? वो कहते हैं नहीं मैं रोमन रेंस तुझे बचा रहा हूं ब्रॉक लेसनर से। रोमन रेंस को समझ में आ जाता है कि भाई ये बंदे के अंदर खोट है। वो गले मिलते हैं Paul Heyman से, उनको हक करते हैं, कहते हैं तुम्हारी ऑनेस्टी के लिए थैंक यू। और उसके बाद उन्होंने कहा यू आर फायर्ड। और इतना ही नहीं गाइस, रोमन रेंस ने सुपरमैन पंच लगा दिया Paul Heyman के ऊपर। मामला खत्म, कहानी क्लियर, ऑफिशियली अलग हो गए Roman Reigns and Paul Heyman. उसके बाद क्या होता है, ये बंदे स्टील चेयर लेकर आते हैं, स्टील चेयर पर नीचे डालते हैं Paul Heyman के और बस अटैक करने की तैयारी शुरू हो ही रही होती है। लेकिन तभी थीम सॉन्ग प्ले होता है ब्रॉक लेसनर का। ब्रॉक लेसनर वहां से खड़े होते हैं, आंखों में उनकी चमक थी, चेहरे पर उनका गुस्सा था और ब्रॉक लेसनर आते हैं। सबसे पहले तो उन्होंने ऊसोस को रिंग साइड के ऊपर ही इधर उधर पटेड़ा, उसके बाद उनको F5 लगाया और अब बारी थी रोमन रेंस के साथ आने की। रोमन रेंस को अटैक करने रिंग में घुसते हैं, रोमन रेंस ने स्टील चेयर से अटैक किया। हालांकि इतना इनफ नहीं था ब्रॉक लेसनर के लिए। रोमन रेंस को उठाया, एक F5 लगाया, मन नहीं भरा, दोबारा से उठाया और रोमन रेंस को दूसरा F5 लगाया ब्रॉक लेसनर ने। मतलब आज के शो पर Paul Heyman and Roman Reigns के जो रास्ते हैं वो अलग हो चुके हैं और बीच में आ गए हैं ब्रॉक लेसनर, वो भी उस मोमेंट पर जब Paul Heyman की पिटने की बारी आ रही थी। तो आज की smackdown कह सकते हैं काफी बड़ा टर्न ले गई है Roman Reigns and Brock Lesnar Paul Heyman की स्टोरी लाइन में, और अब आगे इसको देखने में और भी ज्यादा मजा आने वाला है। लेट्स सी अब आगे इनके बीच सीन क्या बनता है। लेकिन आज की smackdown में इस वाले एंगल को देखने में काफी मजा आया। CashKaro का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, WR25 कोड का यूज करो और सेल का पूरा फायदा उठाओ। बाकी आपको कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताना, चैनल को आप लोग कर सकते हो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को on, and see you guys in my next video.